नमस्कार दोस्तो मिनी ट्रक टॉक्स के इस नए एपिसोड में आपका स्वागत है दोस्तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे देट टन पिकप सेगमेंट की महिंद्रा बिग बोलो रो पिकप इस गाड़ी के बारे में तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं दोस्तो महिंद्रा की बिग बोलो रो पिकप तीन मॉडिल्स में अवेलेबल हैं सबसे पहला मॉडल है 1250 किलो का दूसरा है 1500 किलो का और तीसरा है विडाउट बोडी वाला 1700 किलो का दोस्तो अब बात करते हैं इस गाड़ी के कॉंपिटिटर यानि की प्रतियोगीता के बारे में इस गाड़ी की सबसे पहली प्रतियोगी है टाटा की जयनौन योद्धा दूसरी है फोर्स मोटर्स की कारगो केंग स्टार तीसरी है आई सुजू की डी मैक्स S-CAP पिकप और चौती है और शोकले लेंग की दोस्त प्लस दोस्तो इस गाड़ी की एक शोरोम कीमत है 6,30,000 से लेकर 6,45,000 ये बात ध्यान में रखिया कि भारत के अलग-अलग इलाकों में इस गाड़ी की कीमत फ्लक्चुएट हो सकती है दोस्तो अब हम जानते हैं महिंद्रा की बिक बोल अब हम बात करते हैं इस गाड़ी के एप्लिकेशन्स यानि की कौनसी कौनसी टाइब की बॉड़ी इस पर आप बना सकते हैं इस पर आप बना सकते हैं फुल बॉड़ी, हाफ बॉड़ी, मिल्क वैन, पोल्ट्री वैन, टिपल ट्रक, रफ्रिजरेटेड वैन, टोइंग वैन, टैंकर और कंटेनर इत्यादी में दोस्तो बात करते हैं इंजिन की तो महिंद्रा की बिक बिलोरो पिक अप में महिंद्रा का जाना माना M2DICR 2500 CC का 4 Cylunders Inline BS4 इंजिन दिया गया है जो तो अब हम बात करते हैं इस गाड़ी के ट्रांस्मिशन, सस्पेंशन और ब्रेक्स के बारे में इस गाड़ी में सिंगल प्लेट ड्राइ कलच दिया गया है जो की मेट किया गया है 5-speed synchromesh gearbox smooth shifting के लिए suspension की बात करें तो आगे और पीछे rigid leaf spring दिया गया है जो की आप बात में बढ़ा सकते हैं उसी के साथ साथ आगे के axle पर anti roll bar और पीछे वाले suspension पर hydraulic telescopic shock absorbers दिये गये हैं brakes की बात करें तो आगे की तरफ आपको मिलते है disc brakes और पिछे की तरफ drum brakes fuel tank इस गाड़ी में 60 liter का दिया गया है जो की mileage आपको देता है 11-13 km प्रति लीटर दोस्तों बात करते हैं गाड़ी के dimensions के बारे में तो गाड़ी का cargo box यानि की डाला 9 feet का है उसके साथ साथ गाड़ी तीन payload options में available है 1.25 ton, 1.5 ton और without body यानि की chassis format में 1.7 ton गाड़ी का ground clearance 195 mm का है जो की कच्चे रास्तों पर अच्ची पकड़ और नियंतरन देने में सक्षम है दोस्तों बात करते हैं गाड़ी के mileage के बारे में तो मेरे market research के दोरान मैंने बहुत सारे drivers के बात किया मुझे उन्होंने बताया कि bowler or pickup 11-13 km प्रति लीटर का mileage देती है वो भी loaded format में दोस्तों बात करते हैं गाड़ी में मिलने वाले features के बारे में गाड़ी में आपको dual tone interiors, one plus one seating capacity का cabin, engine immobilizer, speakers के लिए खाली provision, floor mats, 12 volt का mobile phone charger, उसे के साथ साथ ELR seat belts और stylish designed interior sliding और reclining seats के साथ मिलेगा गाड़ी की warranty की बात करे तो महिंदरा की दरफ से आपको 2 साल या 1,00,000 km की warranty दी जाएग दोस्तो महिंदरा की बोलोरो पिकप, देड़ तन के पिकप सेगमेंट की बेताज बाच्छा क्यों कहलाती है, क्योंकि जब ये गाड़ी कुछ सालों पहले launch हुई थी, तभी इसका market में कोई भी competitor नहीं था, हाला कि इसके नजदीकी competitors, Tata Zenon Yoda और Isuzu D-Max S-Cab महिंदरा बोलोर सबसे ज़्यादा पसंद है, इसलिए ये देड़ तन के पिकप सेगमेंट की बेताज बाच्छा कहलाती है, हमें यही आशा है कि महिंदरा अपना सर्विस नेटवर्क सुधार है, ताकि इस गाड़ी की सर्विसिंग और सर्विस क्वालिटी और पार्ट्स अवेलेबिलिट तो उसको जाके देख लीजे और पसंद आएगा तो जरूर सबस्क्रेब कीजे क्योंकि बहुत मेहनत करता है बंदा और आप अच्छा ची वीडियो बनेता है बिल्कुल हमारे चैनल की तरह और दूसरी चीज अगली वीडियो ट्रैबल ब्लोग के एगी जो अभी मैं गूम जुने गया था उसकी हमारे गाव की कुछ डिटेल्ड वीडियो उसके बाद एक स्पेशल वीडियो जो कि बहुत लोगों ने रिक्वेस्ट की की इस प्रक की वो भी आने वाली है तो स्टे ट्यून अब ट्रैबल ब्लोग उसके बाद वो ट्रक और फिर और ट्रक्स कंटिन